बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Asalamoalikum friends, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और माशाअल्लाह से अपने घर में बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। जी अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक हैं। फ्रेंड्स, आज जो रेसिपी मैं शेयर कर रही हूँ वो है Malai roll की। बहुत ही टेस्टी रेसिपी है, बहुत ही पसंद आएगी इंशाअल्लाह जब आप इसको ट्राई करेंगे और अपने लिए बनाएंगे, अपनी फैमिली के लिए या गेस्ट के लिए, दोनों ही जगह पर बहुत ही आप इसको एंजॉय करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही इजी है और बिल्कुल सिंपल सी रेसिपी है इसकी, बहुत ही सिंपल सी चीज़ों से ये बन जाती है। इसमें हम ब्रेड यूज़ करेंगे और साथ आप खोया भी यूज़ कर सकते हैं और आप बर्फ़ी भी यूज़ कर सकते हैं। दोनों चीज़ों में से कोई भी चीज़ आप ले सकते हैं। और अगर ये दोनों चीज़ें ही अवेलेबल नहीं हैं तो फिर आप इसमें ड्राई मिल्क जो होता है, खुश्क दूध जो इसको कहते हैं, वो भी आप इस इस्तेमाल कर सकते हैं। इस खोया या बर्फ़ी की जगह पे वो भी ले सकते हैं। तो तीनों ऑप्शंस आपके पास हैं। तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जी तो फ्रेंड्स, इसमें हमने लिया है खोया जो है वो एक कप खोया हमने लिया है इसके लिए, रबड़ी के लिए, और जो है वो डेढ़ कप खोया हम इसके लिए लेंगे जो इसके अंदर हम मलाई बनाकर लगाएंगे। ये जो वेट में है ये तकरीबन डेढ़ किलो के करीब जो है वो बर्फ़ी हमने ली है। साथ हम एक भर कर प्याली जो है वो मलाई की लेंगे और दो गिलास हम दूध लेंगे जो इसको पकाएंगे हम कि वो इतना रह जाए डेढ़ गिलास के करीब। और साथ कुछ नट्स लिए हैं, पिस्ता बादाम वगैरह लिए हैं, आप जैसे भी नट्स के साथ डेकोरेट करना चाहें करें। और साथ हमने लिए हैं ब्रेड के पीसीस। और इनके जितनी क्वांटिटी में मैं आपको बता रही हूँ इसमें तकरीबन आपके चौदह से सोलह पीसेस आराम से बन जाएंगे रोल के। अभी हम ये एक कप के करीब जो है वो बर्फ़ी है, इसको हम डालेंगे पैन में और पहले इसकी रबड़ी जो है वो तैयार कर लेंगे। इसमें ऐड करेंगे हम दो ग्लास के करीब दूध है, दो ग्लास दूध इसमें हम ऐड करेंगे और इसको तीन चार जोश जो है वो हम दे लेंगे ताकि अच्छी सी जो रबड़ी हमारी रेडी हो जाए। इसमें हम दो पिंच के करीब जो है वो बिल्कुल लाइट सा जो है वो हम ज़रदा रंग डालेंगे, थोड़ा सा अच्छा सा इनका कलर आ जाए। और तीन टेबल स्पून इसमें हम डालेंगे चीनी के। ये बिल्कुल परफेक्ट क्वांटिटी है, आप इसके मुताबिक इसको जो है रेडी करेंगे तो बहुत अच्छी सी रबड़ी जो है बन जाएगी। दो इलायची हमने ली हैं और उनके बीज अलग करके थोड़ा सा उनको ऊपर से मैश कर लिया है तो इनको हमने पकने रख दिया है। अब हम बनाएंगे मलाई जो उसके अंदर हम स्लाइस के लगाएंगे। उसके लिए हमने जो है वो डेढ़ कप बर्फ़ी ली है और इसके अंदर हम एक प्याली भरकर जो है वो gher ki malai जो है वो ऐड कर देंगे। अगर आपके पास बर्फ़ी नहीं है तो आप खुश्क दूध के साथ इसको बना सकते हैं, बिल्कुल वो अच्छे से ही बनेंगी, बहुत अच्छा उसका भी टेस्ट आएगा। अगेन इसके अंदर हम ऐड करेंगे थोड़ा सा ज़रदा रंग और थ्री टेबल स्पून ही शुगर हम इसके अंदर भी ऐड करेंगे।
क्वांटिटी जो मैं आपको बता रही हूँ बहुत ही परफेक्ट है, आप इसको फॉलो करेंगे तो इंशाल्लाह बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। ये हमने शुगर इसके अंदर ऐड कर दी है और थोड़ा सा हम वन पिंच जो है वो ज़रदा रंग इसके अंदर ऐड करेंगे। बर्फ़ी जो थी एक्चुअली हमारी थोड़ी सी डार्क कलर की थी, इससे इसका कलर जो है वो थोड़ा सा डार्क हो गया। अगर लाइट कलर की होगी तो फिर इतना ज़्यादा डार्क फिर कलर नहीं आएगा। और अगर आपके पास डार्क कलर की बर्फ़ी है तो बेशक आप ज़रदा रंग जो है वो स्किप कर सकते हैं। इसको हम कुक करेंगे और इसकी कंसिस्टेंसी मैं आपको दिखा दूँगी कि कितना गाढ़ा ये होना चाहिए। दो अदद हमने ली हैं छोटी सफ़ेद इलायची, इसके अंदर हमने उसको पीस कर डाल दिया है। आप इलायची का पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। और इसको हम चलाते जाएंगे चम्मच को और इसको कुक करेंगे जब तक कि इसका बहुत स्मूथ सा पेस्ट ना बन जाए। ये देखिए ये रबड़ी जो है वो हमारी तैयार हो रही है, माशाल्लाह से कुक हो रही है। आहिस्ता आहिस्ता ये डिज़ोल्व हो जाएगी बर्फ़ी इसके अंदर और बहुत ही प्यारा इसका टेक्सचर बन जाएगा। कलर भी बहुत ही अच्छा आया है इसका। ये देखिए जी हमारी रबड़ी जो है वो भी रेडी हो रही है अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखिए बिल्कुल इसका जो है वो परफेक्ट कंसिस्टेंसी जो वो होती जा रही है। थोड़ा सा अब हम इसको मज़ीद कुक करेंगे ताकि जो अपनी परफेक्ट कंसिस्टेंसी है उसके अंदर ये आ जाए। बहुत ज़्यादा गाढ़ा हम इसको नहीं करेंगे क्योंकि स्लाइस के ऊपर जब हम इसको स्प्रेड करेंगे तो फिर वो मुश्किल हो जाएगी और ठंडा होने के बाद तो थोड़ा सा ये गाढ़ा खुद से हो जाती है, इसलिए इसके आपको जो है वो ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट ये इसको हो, हो गई है। बहुत बिल्कुल इस तरह से ही हमने चाहिए। अब हम इसको उतार लेंगे और ठंडा कर लेंगे। आप इसकी कंसिस्टेंसी चेक कर सकते हैं कि कितना ये हमने इसको गाढ़ा रखना है। इससे ज़्यादा गाढ़ा करेंगे ना तो वो ठंडा होकर और जम जाएगी और फिर स्लाइस पे जो है वो अच्छे से स्प्रेड नहीं हो पाएगी। रबड़ी भी हमारी माशाल्लाह से तैयार हो गई है। इसको दो तीन उबाल आ गए हैं अच्छे से और अब हम इसको उतार लेंगे। चौदह से सोलह रोल तक हम इसके अंदर से बना सकते हैं। इतनी क्वांटिटी में ये सारा बैटर जो है वो मैंने आपको बता दिया है। अगर आप इससे कम चाहते हैं तो आप इसको हाफ़ कर सकते हैं। ये देखिए माशाल्लाह से बहुत अच्छी रेडी हो गई। अब दोनों चीज़ों को जो है ना हम ठंडा होने के लिए रख देते हैं। एंड पे जो है वो मैंने थोड़ा सा इसके अंदर बादाम ऐड कर दिए हैं। ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह रबड़ी भी जो हमारी है बिल्कुल रेडी हो गई है माशाल्लाह से। और ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी चेक कर लीजिए, बहुत ज़्यादा गाढ़ी नहीं हम करेंगे क्योंकि स्लाइस ने इसको सोप करना है। बहुत ज़्यादा गाढ़ी होगी तो स्लाइस जो है वो सॉफ्ट नहीं हो पाएंगे। अब जो स्लाइसेस हैं अब हम उनकी जो है वो किनारे रिमूव कर लेते हैं। इसको अगर आपके पास सीज़र है तो आप उसके साथ भी इसको किनारे को बहुत आराम से रिमूव कर सकते हैं। जिस तरह से आप देख रहे हैं इस तरह से बहुत आराम से इसके किनारे जो है वो रिमूव हो जाएंगे। लेकिन इसको ये कि फ़र्दन फ़र्दन आपको करना पड़ेगा, सारे स्लाइसेस के साथ जो है वो अलग अलग से इसको आप अप्लाई करेंगे। और अगर आप जो है आपके पास कोई शार्प नाइफ़ है उसके साथ भी इसको आप कट कर सकते हैं। ये सीज़र के साथ हमने कट कर ली है। अब हम आपको दिखाते हैं कि आपने नाइफ़ के साथ कैसे कट करना है। इसके लिए कि आप ज़्यादा स्लाइसेस को एक ही टाइम में जो है वो कट कर सकते हैं। इस तरीके से आप इसके किनारे जो है ना वो रिमूव कर लीजिएगा, जैसे आपको इजी लगे आप उस तरह से कर लीजिएगा।
आप चेक कर चुके होंगे कि बहुत ही सिंपल recipe है। आप इसके बारे में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये recipe कैसी लगी है और पसंद आए तो लाइक और शेयर इसको ज़रूर कीजिएगा। किनारे जो होते हैं वो थोड़े से हार्ड होते हैं, इसलिए हम इनको रिमूव कर देते हैं। अदरवाइज़ आप इनको ज़ाया मत कीजिएगा, इसके ब्रेड क्रम्स जो है वो बना लीजिएगा। ये देखिए हमने सारे स्लाइसेस के जो है वो किनारे रिमूव कर दिए हैं। अब हम इनको थोड़ा सा प्रेस करेंगे बेलन के साथ और इसके लिए हमने काउंटर टॉप को ही चूज़ किया है, उस पर हम इसको रख कर अच्छे से इसको बेलन से थोड़ा सा प्रेस कर लेंगे। इस तरह से आपने इसको अच्छे से प्रेस करना है। ब्रेड कोशिश कीजिएगा कि आप फ्रेश ब्रेड लें जिसके स्लाइसेस जो हैं वो सॉफ्ट हों, उससे ये कि बहुत अच्छे से ये इस तरह से बेल हो जाएंगे। अदरवाइज़ जब जो हार्ड हो जाती हैं या ड्राई ब्रेड होगी वो कभी भी उसके साथ अच्छे रोल्स जो है वो नहीं बनेंगे। बिल्कुल फ्रेश ब्रेड का आप इस्तेमाल कीजिएगा। ये देखिए जी स्लाइस को हमने अच्छे से प्रेस कर लिया। ये देख रहे हैं आप इसकी मोटाई जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो गई, बिल्कुल बारीक लेयर ये बन चुकी है। इसी तरीके से हम सारे स्लाइसेस को जो है वो बेल लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने सारे स्लाइसेस के जो है वो किनारे जो है वो रिमूव करके उनको बेलन के साथ अच्छे से प्रेस कर लिया है। अब जो है वो हम इनके ऊपर जो है वो हमने मलाई बनाई है उसको हम इसको इसके ऊपर अप्लाई करेंगे। इस तरीके से आपने पूरे स्लाइस के ऊपर जिस तरह से हम जैम को स्प्रेड करते हैं इस तरीके से आपने इसको लगा लेना है। न्यू कमर बच्चियों के लिए जो जिन्होंने नया नया किचन स्टार्ट किया है, बहुत ही ईजी recipe है। अगर अचानक से घर में मेहमान आ जाएं तो बिल्कुल ये झटपट बन जाने वाली recipe है। और इसको ठंडा करके जब आप सर्व करेंगे तो यकीन कीजिए बहुत ही अच्छा लगेगा, बहुत ही टेस्टी ये रोल्स जो हैं वो बन के तैयार होते हैं। ये देखिए इसको हमने इस तरह से फ़ोल्ड करते हुए जो है एक रोल की शेप दे ली है। और अब हम इसको जिस डिश में हमने सर्व करना है उसके अंदर जो है वो इसको हम रखेंगे। ये आ गई है हमारी सर्विंग डिश और अब हम इसके अंदर सारे रोल्स बना के जो है वो ऐड करते जाएंगे। इसी तरीके से जो है हम सारे रोल्स जो है वो बना लेते हैं। जी अल्हम्दुलिल्लाह रोल्स जो है वो हमारे सारे बन चुके हैं। अब हम उसके ऊपर रबड़ी डालेंगे जो हमने तैयार की थी। ये माशाल्लाह देखिएगा अभी से कितनी प्यारी इसकी लुक जो है वो स्टार्ट हो गई है और टेस्ट में ये कहीं ज़्यादा है। अब जो पिस्ता हमने काट के रखा है उसके साथ हम इसको डेकोरेट कर देंगे। आप जैसे चाहें इसको डेकोरेट कर सकते हैं, आपकी अपनी मर्ज़ी है। इसको हमने डेकोरेट कर दिया है। देखिए माशाल्लाह से कितनी प्यारी ये डिश हमारी रेडी हो गई है। झटपट बन जाती है, इजी बजट के साथ बन जाती है। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। पसंद आए तो लाइक का बटन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे इंशाल्लाह किसी और अच्छी और इंटरेस्टिंग recipe के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।